Very good morning class. How are you all? Hope all are very good and also enjoying your online classes with me. बच्चों आज हम चैप्टर 24 वर्ड्स में Synonyms पढ़ेंगे। So all student take out your English grammar book firstly and open page number 104। बच्चों Synonyms में आपको सबसे पहले ये बताना है कि Synonyms होता क्या है। ओके, तो जिन शब्दों का अर्थ एक ही प्रकार से बताया जाता है उसी को हम Synonyms कहते हैं। आप कह सकते हैं words that are similar in meanings are called synonyms. Okay, ऐसे शब्द जिनके अर्थ एक होते हैं, ओके, जिनके सारे मीनिंग्स जो होते हैं वो सिमिलर होते हैं, मिलते जुलते होते हैं, उन्हीं को हम Synonyms कहते हैं और हिंदी में इसे पर्यायवाची कहते हैं। ओके, जैसे कि आपने किसी भी चीज़ को देखा तो उसको लगा कि वो बड़ा चीज़ है, तो आप कहते हैं this is very big. Okay, तो बिग का हम Synonyms चेंज भी कर सकते हैं, तो बिग को हम ह्यूज भी कह सकते हैं, बिग को हम लार्ज भी कह सकते हैं। तो जब जो बिग का अर्थ जो है वो बड़ा ही होगा, लेकिन उसका वर्ड्स जो है वो चेंज हो जाएगा, तो ये क्या कहलाता है, Synonyms कहलाता है। ओके, समझ में आ गया होगा सभी बच्चों को, बहुत ही इजी वे में मैंने बताया है। ओके, तो आज हम एग्जाम्पल के थ्रू सबसे पहले समझते हैं कि Synonyms किस तरीके से हो सकते हैं। Okay, small can be synonyms of little. Okay, इस स्मॉल को हम Synonyms लिटिल भी बता सकते हैं। ओके, स्मॉल मीन्स होता है छोटा और लिटिल मीन्स भी क्या होता है, छोटा। बिग, बिग मीन्स होता है बड़ा एंड बिग के जगह पे हम लार्ज कर देंगे, लार्ज मीन्स भी क्या होता है, बड़ा। ओके स्टूडेंट्स, तो आज आपको दो काम करना है। सबसे पहले डेफिनेशन लिखनी है, what is Synonyms. आप ऐसे Synonyms के ऊपर स्पेलिंग लिखेंगे और लिखेंगे words that are similar in meaning are called synonyms. Examples में लिखेंगे small can be synonyms for little and big can be synonyms for large. इसको आपको अपनी कॉपी में राइट करना है। ओके स्टूडेंट्स, सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा। एक्सरसाइज 5 बच्चों, इसको आपको मैं लाइव क्लास में एक्सप्लेन करूंगी, तो सभी बच्चे ध्यान से एक्सरसाइज 5 को देखिए और इसको बुक में मार्क करिए। मैं थोड़ा सा आपको बता देती हूँ एक सेंटेंस की किस तरीके से इसको सॉल्व करना है। इसमें बेटा ब्रैकेट में दिए गए वर्ड्स को, जैसे इजी और डिफ़िकल्ट, ओके, इजी और डिफ़िकल्ट में आपको पहले बताना है कि इजी मीन्स क्या होता है, आसान, और डिफ़िकल्ट मीन्स क्या होता है, कठिन। ओके, तो इसका अर्थ आपको पता है। जब आप सेंटेंस रीड करेंगे this sum is so hard, hard means क्या होता है, हार्ड मीन्स भी होता है कठिन। ओके, तो कठिन के प्लेस पे हम कौन से Synonyms को चूज कर सकते हैं, मतलब कठिन और किस शब्द को कहा जा सकता है, डिफिकल्ट या फिर इजी।
आपको पता चल गया कि डिफ़िकल्ट को भी हम कठिन कहते हैं, तो इसलिए हम डिफ़िकल्ट पे मार्क कर लेंगे। ओके, तो इसी तरीके से आप सभी बच्चे एक्सरसाइज 5 को सॉल्व कर लीजिए, इसको रीड करिए। मैं लाइव क्लास में आपको इसको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी। आज सब बच्चों को क्या करना है, सबसे पहले Synonyms की डेफिनेशन लिखनी है, उसके बाद से एग्जाम्पल्स इसको अपने कॉपी में राइट करना है। ओके, बुक में इसको सभी बच्चे पहले अच्छे से रीड करके मार्क कर लेंगे। लाइव क्लास में मैं आपको इसको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी। Okay student, enjoy your work, write definitions in.